को सदके को इंपॉर्टन्स दे इस रमजान तो अब नेक्स्ट हम जो हमारा अट्रिबूट हम उसकी तरफ बढ़ते हैं जो कि यह सेल्फ लेस एटिटिव तो मौरत भाई आप से शुरुआत करता हूं मैं आप सबसे पहले इसकी शुरुआत करें कि सेल्फ लेस एटिटिव को किस तरीके से मेंटेन करें और अपने लाइफ के अंदर इसको किस तरीके से इंप्लिमेंट करें इस्लामिक प्रस्पेक्टिव की तरह से बहुति अच्छा सवाल है पर्मान भाई देखें मैं एक नेट्शल में बता देता हूं कि बटा देखो अंदर की आवास के अपर जो है तुम्हें गोर करना है बस तुम्हारे अंदर से जो आवाज आती है वो बिल्कुल सेल्सलेज आवाजी है बस तुम जो है अपने आप को अपने डिजायर से ओवर वेलिमिंग कर लेते हो और अंदर के अवाज से मुराज जो है यहां पर आपकी फितरी तोर पर जो आपकी आवाज है जो सही गलत के जो फैसले होते हैं वो उस चीज़ को लेकर उस चीज़ को लेकर जो आपका दिल आपको कहता है या आप आपको लगता है कि यार यही चीज़ सही है तो उस चीज़ पर आप तवज्ज़ करें उस चीज़ को ध्यान दें तो कंटियू करें वारवाई जी तो सेल्फलेस परस्नलीटी के बारे में जैसे आपने मैंने पहले हैदीज बताई थी किस तरह रूट में हमारे लिए तो हमारे लाइफ में किस तरह लाना है तो हमारी अंदर की आवास के ओपर हमें घौर करना है लगताला ने सित्रत में बहुत अच्छा मेकैनिजम रखाया हमारे अंदर कि हम सेल्फलेस बंदे से एट्राइट होते हैं कोई भी एक बंदा सारा कुछ नहीं कर सकता किसी के अंदर कोई खौबी होती है तो आप उससे वह फाइदा उठाते हैं आपके अंदर जो है वो उसको देकर उसे फाइदा पहुंचाते हैं इसी तरह आल्ला थाला ने सबको इंटर डिपेंडेंट रखा है तो इस चीज़ के उपर हमें घोर करना चाहिए अज देखे कितने सारे कंट्रीस हैं सब के ट्रेड रिलेशन्शिफ होते हैं चाहे वो दुश्मन कंट्री क्यों ना हो अब में नाम तो नहीं देना चाहता ल बहुत ही इंपोर्डेंट पॉइंट नोट करने की हैं हमारे लिए कि अंदर यह जो सेल्फ लेस चीज़ लाना है तो हमारा अंदर तो हमें इन सारे चीज़ों के अपर गर्व करना पड़ेगा इसको हम क्या देखते हैं सेल्फ लेस हमारे दिमाग में क्या चीज़ के सेल्फ लेस का मतलब है खुद बिल्कुल रोड पर जाओ और सब कुछ दान कर दो उस लेवल के इमान नहीं है हमारा आज के टाइम पर ना आपको आदीश बताओं हज़रत अबुबकर और हज़रत अमर एक दफ़ा हमारे नभी ने चैरिटी के लिए बुलाया सबको तो हज़रत अबुबकर गए अपने घर में तो वो अपने घर से जितना भी माल था उनका वो सब ले आए में मफ़ूम बता रहा हूँ और फिर हज़रत अमर भी गए और वो भी अपने अपने घर का आदा माल उन्होंने घर में रखा और आदा माल लेके आ गए नभी के पास तो हमारे नभी ने पूछा है अबुबकर तुम क्या लाए हो तो अज़रत अबुबकर ने बोला कि अल्ला के नभी कि मैं अपना सारा माल सारा माल घर का ले आए हैं तो हमारे नभी ने पूछा कि घर के लिए नहीं छोड़का बेके लिए कुछ नहीं छोड़ा तो अज़ Allah कि घरपर अल्ला और उसका नभी है घरपर अल्ला और उसका नभी को छोड़ गया है और फिर हज़त उमर से यही सवाल पोचे कि है उमर तुम क्या लाएगो तो हज़त उमर कहते है कि यह रसुल्ला मैं आदा घरपे छोड़ करई हूँ और आदा में लाया हूं तो आप तो आप देखें उसके बाद आप माइंड का लेवल देखें आप सोचने का लेवल देखें हज़त अबुबकर का लेवल कहां पर रहा हुज़त अमर का लेवल कहां पर रहा हुज़त अमर का लेवल कहां पर और हम जो है हज़त अमर वाले ले हमारा सेलफलेस के जगा सेलफिश बिहेवियर हो चुछा है सेलफिश डोलिप्मेंट जो हमारा हुआ है इस टाइम पर विचले कुछ टाइम से तो ये एक बहुत बड़ी चीज है बाकि सेलफलेस की बात कहूं तो मैं बातला हमारे नभी इशाद तरुमाते हैं कि जो शक्स इनसान से किसी भी इनसान से अच्छा नहीं हो सकता ना उसके साथ मतलब उसके तालुकात या बाकिसारी चीज़ें नहीं है वो अच्छे नहीं है तो वो अल्ला के साथ भी अच्छा नहीं हो सकता आप तेकि कितनी बड़ी चीज़ है गोई चोटी मोटी चीज़ नहीं है यह मानदारी के अंदर आती है यह अखलाग के अंदर आती है चीज़ जो मैंने आपको शरुवात में जो अप इस पिलर्स बताएं आपको यह टूथ स्पीकिंग में भी आती है तीन पिलर्स तो ही इसी ने पूरे कर दे इस बात ने तो बहुत ज़दा ज़रूर है कि हम सभी लोग सेल्फ प्लेस बने और अपने बारे में कम सोचें दूसरों के बारे में जादर सोचें क्योंकि हमारे नभी की अदिश है कोई शक्स चाहता हो कि उसकी इज़द हो तो हमारे नभी ने का तो वो दूसरों का भला सोचें तो वो दूसरों की मदद कर आज हम लोग फेम के लिए क्या कुछ नहीं करते आज कर हम लोग बड़े बड़े फिल्म स्टार्स को फॉलो करते है बड़े बड़े लोगों को फॉलो करते है जो की सही नहीं है बिल्कुल भी विकाउज भी टू कॉम्पुटिशन हम कॉम्पुटिशन करने लगते हैं उन सब लोग उसे तो ये चीज़े गरत है आपने आपको सेल्फ ब्लैस बनाए दूसरों की मदद करने वाला बनाया आपको इज़त भी देंगे आपको हिदायत भी देंगे और आपको हिदायत मांगे इसके बाद हम एक एक कंक्लूजन चाहेंगे आपसे एक कंक्लूजन चाहेंगे इसके बाद इंशाहला हम से स्ट्राइंड करते हैं तो जैसे बिसिकली आपने कहा कि हमारे अंदर इस सेल्फिशनेस बहुत आ गया है तो इसकी वज़य क्या है आज कि हमारी जो है आइडेंटिक लियर में है और हमारी तर्वियत जो है इसलाम नहीं कर रहा है आज करने का जो ही मकसद था कि यह नहीं कि अभी आप युद के लिए हमारी काम करते हैं तो सारे यूथ इतने फैनाशल नहीं होते कि वो गिविंग शू कर दे सेल्फलस एकदम पुरी तरहिशे से बन जाए बल्कि हमारा जो मकसद है कि आपके अंदर यह अच्छा काम करने वाला बने आप एक सौर्ट स्टोरी से मैं एक्जांपल देकर शतम करता हूं कि इक्रीमा इबन अबू जहल कौन हैं अबू जहल के बेटे हैं बीस साल तलक अल्ला के नभी अल्यासलाम की मुखालिफत की हैं अब अबदर में अबू जहल इनके वालिद का वालिद को खतल किया गया था फिर घ। मिक्रा के दोर में इन्होंने इस्लाम लाया तरहेंिसलाम लाने के बार बद इतनी दुश्मनी शदीड दुश्मन नीधी इसकि लाकिंन अबियलासलाम से इसलाम से Hills्लाम से तो इन खुन भेरा था इनको तो जल्दी से लेकर इनको टेंट में ले गए जो ट्रीटमेंट चलता है वहां पर जो है दस लोग दख्मी पड़े हुए थे तो सब लोग जो है पानी की प्यास लग रहे थी सबको तो एक सहाबी थे जो पानी लगकर पहले इक्रीमा को दिया इक्रीमा रजी अलाहनों को तो उन्होंने क्या कहा कि आपने आजू बाजू देखा सारे लोगों को सब लोग पानी पानी कर रहे थे तो उन्होंने क्या कहा तो पहले उसको तूम पानी दो तो पानी तो उनों ने गाया कि मैं पानी नहीं प्यों हुँआ जब तल्त लोग कि शहादत हो चुकी थी विद्य jsет क्योंने दूसरों को सोचते हुए उनके बारे में नेखे हो और उटनेs और शहादत के बुलंद तरीन मरते पर पाइज हो गए वह देखिए इसलाम जो है सबसे खराब से खराब अदमी को भी निखार कर फिल्टर करके बहतरीन इनसान बना कर लेका कर खड़ा कर देता है यह तो एक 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 एक्जामपल थी और सहाबा में हमें बेशिमार क्या है यह नहीं कि हम आपसे डोनेशन कर डोनेशन मांग रहे हैं या फिर लोगों को डोनेट करें यह पेगां हम नहीं देना चाहरे है हम तो बस यह कह रहे हैं कि आपके अंदर एक क्यारेक्टरिस्टिक होना चाहिए क्योंकि आप एक माश्यरे का भला करें उम्मत का भला development as a Muslim, उसमें आपको पता लगे किस तरीके से हम अपने आपको सुधार सकते हैं, अपने आपको इस रम्दान के अंदर, इतने मुबारक महीने के अंदर, अपने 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 आपको प्यॉरिफाइ कर सकते हैं, जो भी negativity है हमारे अंदर, उस सब को दूर कर सकते हैं, यह हमार आपको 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 आपक आपको है, सोचना आपको है, चलना भी आपको है, हम सिर्फ यहां पर आप लोगों के, आप लोगों की मदद करने के लिए बैठे हैं, आपको अगर कोई भी दिक्कत परेशानी आती है, आप कॉन्टेक्ट करें हमारे साथ हमारे सोशल मेडिया नेटवर्स पर या हमारे करें, इंशालला हम आपको साथ हैं और आपके इस रास्ते पर चलने में आपके पूरी तरीके से मदद करेंगे, तो यह हमारे हमारे नेक्स जो हमारे छे टॉपिक है इस टाइम पर, इसको हम आगे कवर करेंगे, अगला हमारे जो टॉपिक होगा वो अनेस्टी एंट लवि इसके बाद आने वाले लेक्चर पर आपके आपके आपशे इंशालला मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी से हम अल्विदा चाहेंगे, अस्सलाम आलेकुम वरह्मत लोह वर्कातौ आपको।